किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart agriculture में। इस वीडियो में हम Kds 726 soyabean की कड़वी सच्चाई के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, इस समय पर मध्य प्रदेश में Kds 726 soyabean का काफ़ी ज़्यादा क्रेज देखने को मिल रहा है, जिसके कारण मध्य प्रदेश में इस वैरायटी की काफ़ी ज़्यादा डिमांड चल रही है। लेकिन अगर आप मध्य प्रदेश और राजस्थान के किसान हैं और आप इस साल Kds 726 वैरायटी लगाने की सोच रहे हो तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद हो सकता है आप Kds 726 वैरायटी लगाने का विचार छोड़ दें। तो क्या है Kds 726 सोयाबीन की कड़वी सच्चाई, इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो घंटे का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे ही नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, इस समय पर मध्य प्रदेश और राजस्थान में Kds 726 वैरायटी का प्रचार प्रसार काफ़ी जोर शोर से हो रहा है और प्रचार प्रसार करते समय मध्य प्रदेश और राजस्थान के किसानों को ये बताया जा रहा है कि आप मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी Kds 726 वैरायटी की आसानी से खेती कर सकते हो और मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी इस वैरायटी का बहुत अधिक उत्पादन निकलेगा। तो किसान भाइयों, मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बताया था और इस वीडियो में मैं आपको एक बार फिर से बताना चाहता हूं कि Kds 726 वैरायटी मध्य प्रदेश और राजस्थान के लिए रिकमेंडेड नहीं है। मतलब कि हमारे कृषि वैज्ञानिकों के अनुसार आप इस वैरायटी की खेती मध्य प्रदेश और राजस्थान में ना करें, क्योंकि यह वैरायटी इन राज्यों के लिए अनुशंसित नहीं है। हमारे कृषि वैज्ञानिकों के अनुसार Kds 726 वैरायटी सिर्फ महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तेलंगाना जैसे राज्यों के लिए हैं, जहां पर मानसून ज़्यादा समय तक रुकता है। इसलिए अगर आप मध्य प्रदेश और राजस्थान में Kds 726 सोयाबीन की खेती करने की सोच रहे हो और आप ये सोच रहे हो कि एक बीघा में 10 क्विंटल उत्पादन निकल जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हो सकता है Kds 726 सोयाबीन अगर आप मध्य प्रदेश या राजस्थान में लगाए तो अगर यहाँ का मौसम सूट नहीं खाया तो हो सकता है आपके उत्पादन अन्य वैरायटियों से भी कम निकल सकता है। इसके अलावा कुछ जो बीज कंपनियाँ मध्य प्रदेश और राजस्थान में Kds 726 soyabean ka beej बेच रही हैं, वह किसानों को ये बोल रही हैं कि ये वैरायटी 105 दिनों में पककर तैयार हो जाती है। लेकिन हमारे क्षेत्र के कुछ किसान भाइयों ने गर्मियों में Kds 726 सोयाबीन लगाया था, जो सोयाबीन अब लगभग 90 दिनों का हो चुका है, लेकिन उस सोयाबीन में अभी तक दाना भराव स्टार्ट नहीं हुआ है। उस प्रकार से देखें तो हमारे क्षेत्र में जो गर्मियों के दिनों में Kds 726 सोयाबीन लगा रखा है, उस सोयाबीन को पकने में कम से कम 110 से 120 दिनों के आसपास का समय लगेगा।
और इस समय पर जो गर्मियों में महाराष्ट्र में Kds 726 soyabean लगाया था, उस सोयाबीन को पकने में भी 120 दिनों के आसपास का समय लगा। इस प्रकार से देखें तो मध्य प्रदेश के मौसम और महाराष्ट्र के मौसम में काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन है। इसलिए अगर महाराष्ट्र में ये वैरायटी बरसात के दिनों में 105 दिनों में पककर तैयार होती है तो मध्य प्रदेश में इस वैरायटी को पकने में कम से कम 110 से 120 दिनों का समय लगेगा, जबकि मध्य प्रदेश में मानसून तीन महीने तक ही रुकता है। इसलिए अगर आप इस वैरायटी को लगाते हो तो वैरायटी को लगाने के बाद जब वैरायटी 90 दिनों की होगी तब तक मानसून चला जाएगा। इसलिए अंत में पानी की कमी से ये सोयाबीन सूख भी सकता है, या फिर अगर सोयाबीन सूखता नहीं है तो फिर आपको स्प्रिंकलर से सिंचाई करनी पड़ेगी। इसलिए अगर आपके पास पानी की पर्याप्त व्यवस्था नहीं है तो आप इस वैरायटी को ना लगाएँ। अब अंत में ये बात करते हैं कि मध्य प्रदेश में ये वैरायटी लगाना चाहिए या फिर नहीं लगाना चाहिए। तो अगर आप मध्य प्रदेश और राजस्थान के किसान हैं तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि अगर आप वैरायटी लगाने की सोच रहे हो तो आप इस साल इस वैरायटी का सिर्फ ट्रायल करें। ट्रायल के तौर पर 10 किलोग्राम या फिर 20 किलोग्राम बीज खरीद लीजिए और उस बीज की बुआई कर दीजिए। फिर जिस प्रकार से रिजल्ट मिलता है उस प्रकार से आप अगले साल की प्लानिंग कर सकते हो। लेकिन मैंने बहुत से किसान भाइयों को देखा है जो डायरेक्ट एक क्विंटल या दो क्विंटल बीज खरीद रहे हैं और पाँच दस एकड़ में इस वैरायटी को लगा रहे हैं। तो किसान भाइयों, ऐसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ये वैरायटी मध्य प्रदेश में नई नई वैरायटी है। अगर इसका उत्पादन अधिक ना निकला तो आपको नुकसान भी हो सकता है। तो किसान भाइयों, यह थी Kds 726 soyabean की कुछ अधूरी बातें जो कोई भी नहीं बताता है। तो आपको Kds 726 variety कैसी लगी? क्या आप मध्य प्रदेश में इस वैरायटी को इस बार लगाएंगे? कमेंट करके अवश्य बताना। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।